दोस्तों आप सभी लोगों को हैप्पी दिवाली। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं रेलवे सामान्य विज्ञान, ठीक है, रेलवे सामान्य विज्ञान, ठीक है दोस्तों, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ताबड़तोड़ करेंगे दोस्तों रिवीजन, ठीक है। आपको दोस्तों बता दें यह video railway NTPC, railway group D, railway से संबंधित जितने भी एग्जाम आते हैं दोस्तों उनके लिए यह इंपॉर्टेंट है। और यदि आप एक दिवसीय कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब दोस्तों आपके लिए यह वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होगा। अब आइए पढ़ते हैं ताबड़तोड़, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर पहला प्रश्न लिया गया है आरआरबी गुवाहाटी से। दोस्तों यहाँ पे प्रश्न है, नींबू में पाए जाने वाला जो अम्ल होता है उसका नाम बताइए, बोलिए। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा साइट्रिक अम्ल। नींबू में पाए जाने वाला अम्ल का नाम क्या है, बोलिए? साइट्रिक अम्ल है, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों ये है कि आप मुझे ये बताइए कि वायुमंडलीय हवा में सर्वाधिक घटक कौन होते हैं, बोलिए। दोस्तों जवाब दीजिए। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा नाइट्रोजन। जी हाँ दोस्तों, वायुमंडलीय हवा में सर्वाधिक घटक कौन होते हैं? नाइट्रोजन होते हैं। और दोस्तों आप मुझे ये बताइए कितने परसेंट, बोलिए। जवाब हो जाएगा दोस्तों 78%, ठीक है। अच्छा दोस्तों अब बताइए गैसोहाल बनता है, आपको दोस्तों ये बताना है कि गैसोहाल का निर्माण कैसे होता है, बोलिए। दोस्तों जवाब हो जाएगा पेट्रोल और इथेनॉल का जब मिश्रण करते हैं तब दोस्तों बनता है गैसोहाल, ठीक है। अब दोस्तों आप मुझे ये बताइए अंधापन, अंधापन दोस्तों किस विटामिन की कमी से होता है, बोलिए। दोस्तों ये तो बच्चा बच्चा बताएगा, बोलिए। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा विटामिन ए की कमी से क्या होता है, अंधापन मतलब रतौंधी होता है, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों यह है कि बताइए कार्बन के दो मुख्य अपरूप हैं, आपको दोस्तों बताना है कौन कौन, बताइए। दोस्तों ये भी बच्चा बच्चा बताएगा, बोलिए। जवाब हो जाएगा हीरा और ग्रेफाइट। जी हाँ दोस्तों, कार्बन के दो अपरूप कौन कौन हैं, हीरा और ग्रेफाइट, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों ये है कि आप मुझे ये बताइए शरीर की सबसे बड़ी हड्डी का नाम क्या है, बोलिए। दोस्तों यह प्रश्न मैं नहीं बोल रहा हूँ, दोस्तों यह प्रश्न जो है आरआरबी गुवाहाटी बोल रहा है, बोलिए। दोस्तों जवाब हो जाएगा फीमर, ठीक है, जो दोस्तों जांघ में पाई जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों ये है कि मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी है, बोलिए। दोस्तों आप मुस्कुरा रहे हैं, जवाब होगा 206। जी हाँ दोस्तों, मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है, बोलिए? 206 होती है। अब दोस्तों बताइए प्रकाश वर्ष किसका मात्रक होता है, बोलिए। दोस्तों जवाब दीजिए। जवाब हो जाएगा दूरी का। जी हाँ दोस्तों, प्रकाश वर्ष जो होता है दूरी का मात्रक होता है, ठीक है। अब दोस्तों बताइए पॉजिट्रॉन की खोज किसने किया था, बोलिए। दोस्तों जवाब दीजिए। पॉजिट्रॉन की खोज जो है एंडरसन ने किया था, ठीक है। दोस्तों एक बार फिर से सुनिए, पॉजिट्रॉन की खोज किसने किया था? एंडरसन ने किया था, ठीक है। अब दोस्तों बताइए पानी का अधिकतम घनत्व किस तापमान पे होता है, बोलिए। दोस्तों जवाब दीजिए ताबड़तोड़ में, बोलिए। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा 4 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर क्या होता है, पानी का घनत्व क्या होता है, सबसे अधिक होता है। लेकिन दोस्तों ध्यान दीजिएगा इसी ताप पर आयतन क्या होता है, सबसे कम होता है, ठीक है।
अब दोस्तों बताइए, सूर्य की पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करता है। दोस्तों आपको ये बताना है कौन सी परत, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा ओजोन परत। जी हाँ दोस्तों, ओजोन परत जो होता है सूर्य की पराबैंगनी किरणों से क्या करता है, रक्षा करता है, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रश्न लिया गया है आरआरबी त्रिवेंद्रम से, ठीक है। आपको दोस्तों बताना है डायनेमो का आर्मेचर बना होता है, बोलिए। दोस्तों जवाब दीजिए, जवाब हो जाएगा इस्पात से, ठीक है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर एक व्यक्ति का वजन 600 न्यूटन है, ठीक है। किसी व्यक्ति का वजन कितना दोस्तों है पृथ्वी पर, 600 न्यूटन है। तो बोल रहा है कि अब उसका वजन यदि वह व्यक्ति चांद पर चला जाए तो आपको बताना है उसका वजन कितना होगा, बोलिए। दोस्तों आप मुस्कुरा रहे हो क्योंकि आपको पता है, क्या पता है दोस्तों कि यदि पृथ्वी पर जी लगता है तो चंद्रमा पे जाने पे क्या लगेगा, बोलिए। जवाब हो जाएगा जी बाई सिक्स, ठीक है। तब दोस्तों क्या होगा जवाब बताइए। जवाब हो जाएगा छः सौ बाई सिक्स, मतलब दोस्तों सौ न्यूटन, ठीक है, सौ न्यूटन लगेगा, ठीक है। कहने का मतलब दोस्तों यह है यदि मनुष्य का वजन पृथ्वी पर कितना है, 600 न्यूटन है, तो चंद्रमा पे जब जाएगा तो कितना होगा, बोलिए। उसका दोस्तों छठवां भाग हो जाएगा, ठीक है, और जवाब हो जाएगा 100 न्यूटन, ठीक है। अगला प्रश्न यह है कि सोना का अपेक्षित घनत्व है, बताइए। दोस्तों स्क्रीन पे देखिए, जवाब हो जाएगा उन्नीस दशमलव तीन जीरो, ठीक है, ग्राम प्रति सेमी क्यूब। ध्यान दीजिए उन्नीस दशमलव तीन जीरो और ग्राम प्रति सेमी क्यूब होगा, ठीक है। अब दोस्तों बताइए ठोस कोण की इकाई होती है, बोलिए। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा स्टेरेडियन। जी हाँ दोस्तों, घन कोण की इकाई कहो या दोस्तों ठोस कोण की इकाई कहो, जवाब हो जाएगा स्टेरेडियन। यदि दोस्तों कहता कि आप मुझे ये बताइए कोण की इकाई क्या होगी, तब दोस्तों आप बोलोगे रेडियन होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या बोला है, घन कोण या ठोस कोण की इकाई क्या होती है, बोलिए, स्टेरेडियन होती है। और दोस्तों ये दोनों क्या होते हैं, पूरक मात्रक होते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आरआरबी सिकंदराबाद से लिया गया क्वेश्चन है, कौन विटामिन बी कॉम्प्लेक्स समूह से संबंध नहीं है, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर अगला प्रश्न ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए कि दिन के समय, ठीक है, दिन के समय पौधे क्या करते हैं, बोलिए। जवाब हो जाएगा कि दिन के समय में पौधे सी ओ टू लेते हैं, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, और दोस्तों ऑक्सीजन को क्या करते हैं, छोड़ते हैं, ठीक है, ओ टू को छोड़ते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर अगला प्रश्न यह है कि बताइए सोल्डर मतलब टाँका, ठीक है, किसका मिश्र धातु होता है, बोलिए। दोस्तों जवाब हो जाएगा टीन और सीसा का, ठीक है, टीन और सीसा का दोस्तों मिश्र धातु कौन होता है, सोल्डर होता है। अब दोस्तों बताइए प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों बनता है, बोलिए। दोस्तों जवाब दीजिए। जवाब हो जाएगा पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है। जी हाँ दोस्तों, पानी का क्वथनांक बढ़ जाने के वजह से प्रेशर कुकर में खाना क्या होता है, जल्दी बनता है। अगला प्रश्न दोस्तों यह है कि आप मुझे ये बताइए कौन सा अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाया जाता है, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा रेडान। जी हाँ दोस्तों, रेडान जो होता है अक्रिय गैस होता है जो कि दोस्तों वायुमंडल में नहीं पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों आरआरबी महेंद्रू घाट से लिया गया है, बताइए पृथ्वी की ओजोन परत प्राणियों के लिए उपयोगी होती है क्योंकि, बताइए दोस्तों। जवाब हो जाएगा यह उन्हें सूर्य की अत्यधिक पराबैंगनी किरणों से बचाती है, ठीक है। अब दोस्तों बताइए वयस्क मानव में रुधिर की रचना किसके द्वारा की जाती है? बताइए। जी हाँ दोस्तों, अस्थिमज्जा के द्वारा मानव शरीर में रुधिर की रचना होती है, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों यह है कि आप मुझे ये बताइए कि चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकते हैं क्योंकि, बताइए क्यों दोस्तों। जवाब हो जाएगा कि उनका मार्गदर्शन उनके द्वारा उत्पन्न पराश्रव्य तरंगों द्वारा किया जाता है। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि चमगादड़ जो होता है पराश्रव्य तरंग उत्पन्न करता है, वह उन्हीं तरंगों के द्वारा क्या करता है, अपना मार्गदर्शन करता है, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों लिया गया है आरबी कोलकाता से, बताइए गर्भाशय में कौन सी पेशी पाई जाती है? बताइए दोस्तों। जवाब हो जाएगा अरेखित पेशी, ठीक है। अरेखित पेशी दोस्तों गर्भाशय में पाई जाती है। दोस्तों अगले प्रश्न को ध्यान से सुनिएगा, आपके लिए भी काम आएगा। बताइए सस्टेरिन किसकी औषधि होती है? बोलिए दोस्तों। जवाब हो जाएगा बुढ़ापा को रोकने की। जी हाँ दोस्तों, बुढ़ापा को रोकने के लिए सस्टेरिन औषधि दोस्तों काम आती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ भी देखिए अगला प्रश्न जो है आरआरबी भोपाल से लिया गया है। बताइए पीली रोशनी में एक गहरी नीली वस्तु कैसी दिखाई देगी? बताइए दोस्तों, फिर से सुनिए, पीली रोशनी में एक गहरी नीली वस्तु कैसी दिखाई देगी? बोलिए दोस्तों। जवाब हो जाएगा भूरा, ठीक है। अब दोस्तों बताइए सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में सूर्य के प्रकाश को कितना समय लगता है? बताइए दोस्तों। जवाब हो जाएगा लगभग आठ मिनट बीस सेकेंड, या दोस्तों जवाब देंगे लगभग पाँच सौ सेकेंड, ठीक है। कहने का मतलब दोस्तों यह है कि सूर्य से पृथ्वी तक जो प्रकाश किरण जो आती है उसको दोस्तों वहाँ पर पहुँचने में लगेगा आठ मिनट बीस सेकेंड लगभग में दोस्तों, या उसको आप लगभग में बोलिए लगभग पाँच सौ सेकेंड, ठीक है। अब दोस्तों बताइए चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी? बोलिए दोस्तों। जवाब हो जाएगा चलती हुई गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा दोस्तों दोनों होगी, मतलब गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर अगला प्रश्न जो है आरआरबी सिकंदराबाद से लिया गया है, ठीक है। आपको दोस्तों बताना है अल्कोहल की अधिक मात्रा, मतलब दोस्तों जो व्यक्ति शराब अधिक पीता है, अधिक मात्रा में सेवन करता है, ठीक है, आपको बताना है कि वह किस कारण, ठीक है, किस कारण जो है मौत के शिकार होते हैं? बोलिए दोस्तों। जवाब हो जाएगा सिरोसिस, ठीक है। सिरोसिस के कारण क्या होता है, वह मौत के शिकार हो जाते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आरआरबी अजमेर में आया हुआ क्वेश्चन है, बताइए टाइफाइड रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? बताइए दोस्तों। सोचिए, किसी व्यक्ति को मान लीजिए टाइफाइड पकड़ लिया, तो दोस्तों ये बोल रहा है प्रश्न में कि आप मुझे ये बताइए कि टाइफाइड जब रोग पकड़ लेगा तब शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है अधिक, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा आंत, ठीक है, आंत जो होता है सबसे अधिक प्रभावित होता है, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए द्रवित पेट्रोलियम गैस मतलब एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस में मुख्य रूप से क्या होता है, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा कि एलपीजी में मुख्यतः ब्यूटेन और प्रोपेन पाया जाता है, ठीक है, ब्यूटेन और प्रोपेन पाया जाता है दोस्तों किसमें, एलपीजी में, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों है जो कि आरआरबी भोपाल से फिर लिया गया है, ठीक है, बताइए बिना शल्क वाली मछली कौन सी है, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा कैटफिश, ठीक है। दोस्तों आपको बता दें यह जितना भी प्रश्न लिया जा रहा है सब जो है बार बार रिपीट हो जा रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि यह जो है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान से देखिए, ठीक है। दोस्तों अगला प्रश्न ये है कि ध्वनि वेग न्यूनतम स्तर पर होती है, बोलिए किसमें। दोस्तों जवाब हो जाएगा वायु में, ठीक है। ध्वनि वेग जो होती है दोस्तों वायु में क्या होती है, सबसे कम होती है। अब दोस्तों प्रश्न ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। दोस्तों जवाब में ये होगा कि विद्युत सेल जो होता है, बैटरी जो होता है, क्या करता है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करता है, बदलता है, ठीक है। दोस्तों अगले प्रश्न में ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए कि कॉफ़ी में सबसे महत्वपूर्ण उत्तेजक पदार्थ क्या होता है, कैफीन होता है। अब आप मुझे ये बताइए कि चाय में सबसे महत्वपूर्ण उत्तेजक पदार्थ क्या होता है, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा थीन, ठीक है। कॉफ़ी में दोस्तों कैफीन होता है, चाय में कौन होता है बताइए, थीन होता है, ठीक है, थीन होता है। दोस्तों यहाँ पे अगला प्रश्न ये बोल रहा है कि हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है, बताइए। हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है, बोलिए। दोस्तों जवाब हो जाएगा आपेक्षिक आर्द्रता, ठीक है, आपेक्षिक आर्द्रता दोस्तों हाइग्रोमीटर से मापा जाता है, ठीक है, हाइग्रोमीटर से मापा जाता है। दोस्तों हम एक दो बार बोल रहे हैं कि ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है। दोस्तों आपको बता दें हमारा चैनल अभी नया है, ठीक है, इसलिए हम ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाते हैं। आज के लिए बस इतना ही, आपका दिन शुभ, धन्यवाद, ठीक है दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।